अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel kitchen with Mehwish. मैं हूं Chef Mehwish Gee और ये है मेरे पापा।
अस्सलाम।
कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, अपने घरों, अपने भरों, अपने छोटों के साथ अल्लाह की हिफाजत में। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। हर घर का एक सवाल आज खाने में क्या है, तो बहुत ही मज़े की हम रेसिपी बना रहे हैं। उम्मीद करूँगी कि आपको पसंद आएगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाऊँ तो जल्दी से यूट्यूब को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की और खाने वालों की। तो आज मैं आपकी रिक्वेस्ट पे लेकर आई हूँ fruit custard. ये इतना यमी और डिलीशियस है। सिंपल यहाँ पे हमने लेना है डेढ़ किलो खुला दूध। ये खुला दूध आपने लाजमी लेना, डब्बे वाला आपने बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना, ठीक है। डेढ़ किलो मेरे पास दूध था। इसको आपने तीन से चार बॉयल आने तक का वेट करना है। और जैसा कि आपको पता है मैं सबकी रिक्वेस्ट रेसिपी बनाती हूँ, आप भी कमेंट करें अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम है, इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊँगी। यहाँ पे जैसे ये देखें, खुला दूध इसलिए लेना क्योंकि ये फुली फ़ैट होता है, क्रीमी होता है, ये इससे जो टेस्ट आता है ना वो डब्बे वाले दूध से नहीं आता। जब दो से तीन इसको बॉयल आ जाए तो आपने इसमें चीनी ऐड कर देनी है। घर में जितनी भी आपको पसंद है, आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी ज़्यादा इस्तेमाल कर लें, अगर आपको कम पसंद है तो आप इसमें चीनी कम इस्तेमाल कर लें। लेकिन मैंने इसमें सिर्फ हाफ़ कप यूज़ किया, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं की, क्योंकि ये फ्रूट्स वगैरह जब हम इसमें ऐड करेंगे, डालेंगे ना, तो वो मज़ीद बहुत ज़्यादा मीठा हो जाएगा, तो वो खाया नहीं जाता। अब आपने क्या करना है, अब आपने लेना है कस्टर्ड पाउडर। ये मेरे पास तीन खाने के चम्मच है और ये कोई भी फ्लेवर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये मेरे पास बनाना फ्लेवर था, तीन खाने के चम्मच मेरे पास कस्टर्ड था। इसके अंदर थोड़ा सा पानी जो है डाल देंगे, अलहदा से प्याली में आपने डालना है। ये बहुत एहतियात वाली चीज़ है। ये देखें, ये जैसे ही मैंने पानी डाला ये गुठलियाँ बनना स्टार्ट हो गई हैं। ये आपने एहतियात करनी है, अलहदा पानी में इसको थोड़ा सा इस तरीके से प्यारा सा लिक्विड बना लेना है, पतला कर लेना है और फिर आपने इसमें दूध में इस्तेमाल करना है। और दूध में जैसे ही आपने डालना है, एक हाथ से आपने डालना है और एक हाथ से आपने चम्मच चलाते रहना है। ये बहुत अहम चीज़ होती है, ये मेरी हमेशा कोशिश होती है छोटी छोटी टिप्स आपको देती रहूँ। अब आपने इसको चलाते रहना है चम्मच तब तक तब जब तक कि अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता, मतलब अच्छे से ये घुल नहीं जाता, ठीक है। अब अगर आप डायरेक्ट इसके अंदर पाउडर डाल देते वो सारे गुठलियाँ बन जाना था और ख़राब हो जाना था। अब आपने क्या करना है, अब आपने मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर देना है, जिससे मैं बेहद खुश होती हूँ, ताकि मैं मज़ेदार और झटपट आसान रेसिपीज़ आपके लिए लेके आती रहूँ। Ramzan की बेशुमार मैंने रेसिपीज़ आपको सिखाई हैं। वैसे मैंने मीठे इतने ज़्यादा सिखाए हैं, आप sweet recipe by chef Mehwish Gee लिखें तो मेरी सारी रेसिपीज़ आ जाएंगी आपके पास। यहाँ पे चार से पाँच मिनट आपने मज़ीद इसको पकाना है। मीडियम जो है ना फ्लेम आपने रखनी है, हाई पे एकदम से बिल्कुल नहीं जाना, ताकि जो कच्चापन है ना इसके अंदर वो ख़त्म हो जाए। यहाँ पे एक से दो मिनट में जस्ट मैंने और इसको मज़ीद पकाया। अब आपने एहतियात इस चीज़ की करनी है, इसको आपने गाढ़ा नहीं करना, मतलब इसको थिक नहीं करना आपने, इसको थोड़ा सा आपने पतला रहने देना। जब आपको लगे ना कि ये अच्छे से गल गया और ये चम्मच की मदद से आपने इसको चम्मच इस तरीके से उठाना है और ये देखें ये तो जैसे जैसे ये ठंडा होगा ना ये मज़ीद जो है ना और गाढ़ा होता जाएगा।
अब आपने इसको निकाल लेना। निकालने के बाद ये देखें, ये कुछ कुछ इस तरीके से चम्मच आपने उठाना है और ये कुछ इस तरीके का थोड़ा थोड़ा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया। ये देखें, थोड़ा सा ये ऐसे उठाएंगे ना चम्मच तो ये हल्का सा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया। अब आपने इसको फ्लेम ऑफ कर देनी है और इसको उस बर्तन में निकाल लेना जिसमें ये आराम से ठंडा हो जाए। और ये देखें, इसको जैसे मैं निकाल रही हूँ ना तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। अब इसको आपने बहुत अच्छे से ठंडा कर लेना। अब सबसे मेन चीज़ आ जाती है कि इसके अंदर आपने डिकोर के लिए क्या चीज़ें ऐड करनी है जिस जिससे इसका फ्लेवर अच्छा हो। अब यहाँ मैंने दो तरह के मेवे लिए हैं, दो तरह के अशरफियाँ ली हैं, इसमें काजू लिए हैं, पिस्ते लिए हैं, बादाम लिए हैं। ये हमने इसके अंदर नहीं डालने, इसके ऊपर डेकोर करनी है। और सबसे मेन चीज़ आ जाती है और ख़रबूज़े, ठीक है, और साथ में फ्रूट्स आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एप्पल जो है, सेब के मैंने ना छिलका नहीं उतारा था, ये रेड कलर का आपने लेना और बनाना आपने ले लेना है। ये सारी चीज़ें मेरे पास डिकोर थी, ये वन वन कप थी, ठीक है। जो सबसे पहले हम इसमें एप्पल ऐड करेंगे वो भी मेरे पास वन कप थे। इसको मैंने इस तरीके से छील लिया था अच्छे से धो के, इसको अब इसके ऊपर डाल देंगे। और सबसे मेन चीज़ आ जाती है, फ्रूट्स को आपने पहले से कट करके बिल्कुल नहीं रखना। जब आपको लगे कि कस्टर्ड ठंडा हो गया फिर आपने जो है ना फ्रूट को कट करना है, वरना वो जो है ना ब्लैक हो जाते हैं। ये छोटे छोटे टिप्स आप फॉलो किया करें और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। अब सारे बनाना भी कट हो गए और ये एप्पल भी हमारे पास कट हो गए और यहाँ पे मेरा छोटा भांजा एक साइड पे आ गया था और मेरे हाथ जो है ना स्लिप हो गया। खैर, अब आपने इस खरबूजा वो भी आपने इसमें इसको कट कर लेना। जो आपको पसंद हो ना फ्रूट वो आपने इस्तेमाल करना है। मेन जो चीज़ आ जाती है आपने फ्रूट का इस्तेमाल करना है जो सब ही हेल्दी होते हैं। ये तीनों चीज़ें आ गई। अब आ जाती है इसको मिक्सिंग की बारी। वो चीज़ें आपने इसमें डालनी नहीं है, वो ऊपर से डेकोर करनी है। ये फ्रूट्स जो है ना वो आपने कस्टर्ड के अंदर डालनी है और ये डालने के बाद अब आपने इसके ऊपर डेकोर करनी है। इससे इतनी प्यारी इसकी लुक आएगी, इसको देखते ही दिल करेगा कि ये हम जल्दी जल्दी से ये खा लें। अशरफियाँ थी जिसको हम छोटे मुरब्बे भी बोलते हैं, ये ग्रीन कलर की और रेड कलर की जो आपके पास अवेलेबल हो, जो आपको पसंद हो वो आप इसके ऊपर ऐड कर लेंगे। मैंने थोड़ी थोड़ी चीज़ें ली थी और जो फ्रूट्स थे वो मेरे पास वन वन कप थे तीनों, ठीक है। और ये साथ में हम इसमें काजू डाल देंगे, अशरफियाँ डाल देंगे, जो मैंने अभी आपको सारी चीज़ें बताई हैं वो आपने इसके ऊपर ऐड कर देनी है। बादाम थे मेरे पास, ये भी आपने डाल देने हैं। और ये किशमिश थी जो मेरे पास छोटी, एक छोटे साइज़ की होती है, एक बड़े साइज़ की होती है, जो आपके पास अवेलेबल हो तो आप इसके ऊपर ऐड करें। और ये इतने मज़ेदार जो है ना झटपट बनाएं। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती दे कमाने वालों की, पकाने वालों की और खाने वालों की। ये इतनी मज़े की बनी थी, आपने इसको रेसिपी को ज़रूर बनाना और बना के मुझे इसका फ़ीडबैक ज़रूर देना। और ये शाम का व्यू तो कमाल था।
तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाएं तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।